हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो मैं चैनल टूथ ओफशे मार्केट सो डिस्कस कर लेते हैं बाउट निफ्टी बैंक निफ्टी अनिलेसिस फॉर फस्ट सेप्टेंबर 2023 आज मंतली एक्सपाय दी नेक्स मंत में क्या पोजिशन बिक प्लेयर ने बिल्ड किये फैस ने बिल्ड किये चार्ट क्या बोल रहा है एंड ओप्शन चेन क्या इंडिकेट कर जी है तो यह डिसकुशन करना है यहां अगर हम देखें तो एक चैनल सेक्शन है जिसके उपर नीचे मार्केट किस तरह मूवमेंट देगा वह हम डिसकस करेंगे तो स्टार्ट करते हैं फरस्ट अफल इस करोड की इस ने सेलिंग किये तो इनके साथ प्रो और रिटेलर ने मिलके मार्केट को आज फोल कराया अगर इंडेक्स फूचर की बात करें तो एफाइस काफी बियरिश है चोईस सो पच्छिस सो करोड की इनकी सेलिंग है और साथ में अगर इस टोक फूचर देखें तो इ हम सम करते हैं तो यह दोनों मिलके हो जाते हैं हमारे पास साथ अजार के करिए फिचर में सेलिंग है मतलब शोट टम में काफी बेरिश है और अगर इंडेक्स ऑप्शन की बात करें तो यहां पर इनोंने कुछ कॉंटिटी बाए भी कर रही है चितना मुझे लग रहा है उत 259% बड़ा है निफ्टि हंसेक्स दोनों नेगेटिव में क्लोज है तक है अब डेटा क्या है। यह बी ब्रेश है कि यह खाल जिखर में अगर님ATION यहां से यहां तर market एक channel में चला एक बार नीचे जाके open हुआ and नीचे गया फिर वापस उसी channel में आगे ठीक है and उसी channel में market चल रहा है इसके बाद breakout हुआ उपर गया नीचे वापस आया फिर channel फिर उपर और अब ही कोशिश कर रहा है last three days से कि उसके उपर यह sustain कर ले अगर यह sustain सही रहता है तो market एक upward movement दे सकता है और अगर यह sustain नहीं करता तो market नीचे फोल कर सकता है और इसके level 19077 तक के रहेंगे first level और अगर यह कल जाता है तो 19077 है दो दिन बाद जाएगा तो यह level decrease होते जाएगे ना यह क्योंकि यह line नीचे जा रही तो जैसे जैसे और दिन चार दिन बाद जाएगा तो शायद 18900 तक के level आ जाएगे तो इस वे में आपको समझ के चलना है कि इसको survive कर रहा या नहीं कर रहा तो यहां आप एक trend line डो कर लेना और यह नीचे एक trend line डो कर लेना तो यहां से आपको एक channel का view मिल जाएगा लेवल का important है तो लेवल के लिए मैं बात करता हूँ कि यहां अगर sustain करता है कलमान लो यहां तक भी खुला 19260 तक भी और उसके उपर जाता है यहां से अगर bounce करने लगेगा तो देखो एक डबलू pattern है जिसका formation यह complete करेगा इस neck line को भी break करेगा और उपर जाएग और अगर यहां से fall start होता है तो यहां तक के chances जेगे market 19077 तक fall कर सकता है और इसका breakdown भी दे सकता है it's not a big deal कि हाँ यह यहीं sustain कर ले तो यहां अगर कल गया तो यह level है परस हो जाएगा तो और नीचे level हो जाएगे और फिर अगले दिन जाएगा तो और नीचे level हो जाएगे और अब भी लेवल इंपोर्टेंट क्या है कि यह sustain करना चाहिए और sustain करेगा अगर आज कलो तो 19376 और 176 के उपर आपको थोड़ा सा movement देखेगा 19,470 और जैसे ही यह 450-460 के उपर जाता है तो फिर एक bullish movement आपको इस्टार्ट होता दिखेगा तो अगर market side वे खुले यहीं रहे तो avoid करना trade 19,375 के उपर हम buy करेंगे for the target of 471 और 504 sell कब करना है तो वैसे आप यह trend line डो कर लेना इसके नीचे अगर आपको दिखते है market तो ही sell करना थोड़ा नीचे खुलता है उससे कोई लेना देना नहीं तो आज का low तूट है तो आप sell कर सकते हैं कल तो उसके के बाद आपका level क्या रहेगा 19,161 पर थोड़ा दिर यह रुकेगा उसके बाद 19,077 के level आपको देखने को मिल सकते हैं नेक्स बात कर लेते हैं बैंग निफिटी की, बैंग निफिटी का formation का है चार्ट structure की बात करूँ तो देख़ो, चार्ट structure क्या रहा है कि ये इसने shoulder बनाया, head बनाया and then shoulder बना रहा है तो जब तक यहां पर range bound रहे तो आप भी कोशिश करना कि हम भी इस range को play करें यहां उपर दिखे आपको यह range तो यहां पर आप sell करना इस range के लिए और यहां पर buy करना इस range के लिए यह तो चार्ट का formation है level की बात कर लेते हैं लेवल क्या कर रहा है अच्छा हाँ प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर किया गीजिए लाइक और कमेंट जरूर कर दिया गीजिए ताकि मुझे पता रहे है कि हाँ आप लोग सपोर्ट कर रहे है लेवल की बात कर लेते हैं लेवल क्या है 14157 के उपर जाएगा तो आपको 14400 तक के लेवल और फिर 700 तक के लेवल यह अपवर डारेक्शन देखने को मिल सकते हैं नीचे अगर इसने देखो यह पैटर्न का ब्रेक आउट किया तो फिर एक फोल आपको दिखेगा कहां तो यह आपके लेवल होंगे ऑप्शन चेंड की बात कर लेते हैं उप्शन चेंड उननीच सजाएग दो सुपचास के राउन क्लोज हुआ है मारके यहां पर अगर हम देखें तो ओई जो जनरेट हुआ है तीन सो पर रेजिस्टेंस बिल्ड हुआ है कि छार्सो पर पर यह पांश उप्शन से कितना है 55 लाग उननन चास लाग और सी ठीचेंड और फिर इसदेंस की बात कर लहते हैं सुरी सॉपट की बात कर लेता है तो सपोर्ट का मिल्द का है 19,300 पर support build हुआ है ना यानि इनको उम्मीद है कि थोड़ा बहुत gap up होगा या थोड़ा बहुत उपर आएगा तो अफिर यह exit कर लेंगे अपनी premium decay करके and next support क्या है 24,200 पर एक support है तो 200,300 उसके बाद support 19,000 पर direct है ना वो भी ज्यादा बड़ा support निये 28,000 वहाँ option writer बेट है ठीक है बट एक और support 19,400 पर भी निकल के आ रहा है तो यह जो दो चीज़े ना 19,300 पर support और 400 पर support दो बिल्ड हुआ है यह एक positive indication तो दे रहा है ना बट market supreme है हम database बात कर सकते हैं पर बाकी क्या होगा वो देखना होगा है so I hope यहाँ चीज़े clear होंगी 400 पर अगर यह 380 के round जाए तो आप 20 पॉइंट या 30 पॉइंट का sell लेके sell कर सकते हैं ठीक है क्योंकि यहाँ पर आएगा तो यह भी book कर लेंगे उपर आएगा इनका benefit हो जाएगा तो यह भी book कर लेंगे और अगर इसके बाद कहाँ put buy कर सकते हैं तो put आप फिर next बाद buy कर सकते हैं 550 पर 400 या 3080 पे दिख़े तो 410 का sell लेके आप put buy कर सकते हैं 550 पर दिखे तो आपको 30 point का सेल लेकर यहां पर भी put by कर सकते हैं तो इनने सजार 77 जो हमारी channel का नीची के level आ रहा है उने सजार 77 वहां हम call by कर सकते हैं तो इननी 50 40 तक तक 1940 पर हम निकल जाएंगे अगर हमारे opposite direction में जाएगा और कहां हम call call buy कर सकते हैं एक call का level ये भी है 300 यानि 410 के उपर अगर सर्वाई करता है तो आप call buy कर सकते हैं with 370 as a sell तो 410 पर यहां पर call buy कर सकते हैं जहां हम put का sell लेंगे उसी level की बात कर रहा हो तो यहां पर आप call buy कर सकते हैं so I hope चीज़े clear होंगी कहां call कहां put बनेगा and अगर हम बात करने bank nifty की bank nifty की बात करने तो 34,000 के round closing है 34,000 पर हम देखें resistance and support equal है and इसके बाद अगर मैं support देखूं तो direct 34,500 पर और फिर 34,000 पर और अगर मैं resistance देखूं तो 24,200 पर resistance बिल्ड हो चुका और 24,500 पर तो strong resistance तो as compared to support resistance is strong है अगर 24,900 के नीचे जाना लगेगा तो आपको एक यहांद नीचे नीचे जाना लगेगा 800 के नीचे जाना लगेगा तो 500 तक का moment आपको देखने को मिल सकता है इन बैंग निफ्टी और आपका call कहां बनेगा तो 500 पर एक call बन सकता है आपका ठीकिए और उसके पहले कहां बनेगा तो उसके पहले आपका 880 पर बनेगा ठीकिए और यहां केवल 30 पॉइंट का S.L. लेंगे फिर वापस 30 पॉइंट का S.L. बड़ जब आपके डिरेक्शन में जाए तो कम से कम आप फिर चम्वाले सजार 200 तक यह निकल लगा ठीकिए तो यह कलिए रखना एंड पुट कहां बनेगा तो पुट यहां बनेगा 180 पर चम्वाले सजार 180 पर पुट बनेगा आपका एंड चम्वाले सजार 500 पर एक पुट बनेगा ठीकिए 500 पर जब पुट बनेगा तो वो 550 के राउंद बनाना और 650 का S.L. रहे गा ठीकिए और 1500 पर जब बनाएंगे तो फिर आपका 200 तक का SL रहेगा ठीक है, यानि 100 पॉइंट के SL रहेगे दर ठीक है, so that's about bank nifty, यहां से अगर नीचे fall करेगा, तो 900 तक के level है 300 पॉइंट का movement capture करना है और यहां से अगर fall करेगा, तो 200 पॉइंट तक के movement है, यानि यहां पे भी 300 पॉइंट का movement capture करने की कोशिश करेंगे 100 पॉइंट के SL के साथ so I hope चीज़े क्लियर होंगी, अगर क्लियर हैं तो please like, share, subscribe and comment, thank you